पहला एपिसोड Karuizawa पे ख़त्म हुआ था और ये एपिसोड वहीं से शुरू होकर फिर से Karuizawa पर ख़त्म होता है। एक लाइन में डिस्क्राइब करूँ तो हमें Karuizawa के बारे में जानने को मिलता है। सीज़न वन की अजीब पेसिंग की वजह से ये एपिसोड काफ़ी सफ़र करता है और आगे ये बात रेलेवेंट ना हो तो बेहतर होगा। अब आगे की गलतियाँ निकालने से पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि एपिसोड में क्या हुआ था। सबसे पहले तो हमारा गीगाचैड कोएंजी ईमेल भेजकर अपने ग्रुप को ले डूबता है, वो भी पूरे स्वैग के साथ। कौन कौन वी I P है ये बातें सीक्रेटली इधर उधर हो रही हैं और इन्फॉर्मेशन के लेजिटिमेसी पर डाउट करना आसान है। वी I P के इवेंट डिस्ट्रीब्यूशन को देखकर Ayanokoji और Horikita गेस करते हैं कि सेकंड वी I P Karuizawa हो सकती है। वहाँ पर यूएन आकर Horikita को उसे ज्वाइन करने कहता है क्योंकि उसके पास क्लास सी से कौन कौन वी I P हैं उसकी खबर है। ऑब्वियसली Horikita उसे भगा देती है, मगर Ayanokoji को लगता है कि रियूएन को ये बात पता चल गई है कि स्कूल किस आइडियोलॉजी पर काम करता है और वो उसी का फ़ायदा उठा रहा है। इसके बाद हमें दिखाया गया है कि Karuizawa अपने लाइफ से काफ़ी डिसगस्टेड है और कुशिडा तो Ayanokoji के साथ इलू इलू करने की कोशिश करती है, मगर मुझे लगता है कि कुशिडा का कोई और अल्टीरियर मोटिव ज़रूर होगा। फिर पता चलता है कि स्टूडेंट्स को किस ग्रुप में रखना है ये रैंडम नहीं था बल्कि उनके होमरूम टीचर्स का डिसीजन था। हर साल क्लास रिप्रेजेंटेटिव्स को अर्थ ग्रुप में रखा जाता था, मगर इस बार क्लास बी के टीचर ने अपने क्लास रिप्रेजेंटेटिव इचिनोसे को जानबूझकर Ayanokoji के ग्रुप में रखा। अब आता है एपिसोड का इंटरेस्टिंग पार्ट। पिछले एपिसोड में क्लास सी से जो लड़कियां Karuizawa को परेशान कर रही थी वो अभी तक उसके पीछे हैं। Karuizawa इस सिचुएशन में हिराटा की हेल्प मांगती है, मगर हिराटा जितना हेल्प ऑफर करता है वो Karuizawa के लिए कम पड़ जाता है, तो इसी वजह से वो अपने प्रिटेंड बॉयफ्रेंड हिराता से रिश्ता तोड़ देती है। कोइंसिडेंटली ये सब बातें Ayanokoji सुन लेता है और बाद में हिराटा से जाकर इस बारे में डिस्कस करता है। इसके बाद फिर मीटिंग्स होते हैं और Ayanokoji के ग्रुप में यूनैनिमस कंसेंट ना होने की वजह से सब ऐसे ही टाइम पास करते हैं। बाहर निकलते वक्त Ayanokoji अपने एक और क्लासमेट के साथ Karuizawa के पीछे लग जाता है क्योंकि उसे शक होता है कि क्लास सी की लड़कियां फिर से Karuizawa को तंग करेंगी। Ayanokoji का गेस सही होता है और काफ़ी कुछ होने के बाद पता चलता है कि Karuizawa बुलिंग की विक्टिम रह चुकी है और उसे फिर से बुलिंग झेलनी पड़ती है, मगर Ayanokoji को ये सब देखकर घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। अब मैं अपने खुद के ओपिनियंस रखूँगा और हम पीछे से शुरू करते हैं। एपिसोड का सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये है कि Ayanokoji क्यों Karuizawa की हेल्प नहीं कर रहा था। इसके लिए तो हमें उसका दिमाग पढ़ना पड़ेगा, मगर मेरा गेस है कि वो कंफर्म करना चाहता था कि Karuizawa की रियल पर्सनैलिटी क्या है और वो इमोशनल ब्रेकडाउन से पहले कितना अत्याचार सह सकती है, और शायद Ayanokoji रिजल्ट से ज़्यादा खुश नहीं था। क्लास सी की लड़कियां चाहती हैं कि Karuizawa एक लड़की से माफ़ी मांगे क्योंकि कुछ वक्त पहले गलती से Karuizawa उससे टकरा गई थी। हमें ये नहीं दिखता है कि वो लड़की कौन है या फिर वो कैसी दिखती है या वो चाहती भी है कि Karuizawa उससे माफ़ी मांगे या नहीं। मेरी मानो तो वो लड़कियां बस किसी को परेशान करने का बहाना ढूंढ रही थी और उन्हें वो मिल भी गया।
इसी तरह की बुलिंग को अवॉइड करने के लिए Karuizawa ने क्लास के सबसे पॉपुलर लड़के हिराटा के साथ ये नकली बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का खेल रचा ताकि उसे आउटकास्ट करके बुलिंग ना किया जाए। मगर ये नकली रिलेशनशिप ज़्यादा वक्त तक नहीं टिकी और अब वो क्लास ए से माचिडा पर डोरे डालने लगी है। ये सब देखकर इस बात में कोई दोहराई नहीं है कि Karuizawa एक पैरासाइट की तरह है। पैरासाइट्स जिस तरह से अपने होस्ट से न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, उसी तरह से Karuizawa प्रोटेक्शन ढूंढती है। अब Karuizawa के वल्नरेबल साइड और कंजर्वेटिव नेचर को जानने के बाद Ayanokoji प्रोबेबली उसकी इन्हीं खामियों का यूज़ करके टेस्ट को कंप्लीट करने की कोशिश करेगा। मगर मैं ये सोच रहा हूँ कि Ayanokoji आखिर उसे किस हद तक एक्सप्लॉइट करने वाला है, क्योंकि अब तक जो हुआ है वो देखकर लगता है कि Karuizawa काफ़ी फ्रेजाइल है और डेलिकेटली हैंडल ना करने पर वो आसानी से टूट जाएगी। यहाँ पर मेरे ओपिनियंस ख़त्म होते हैं, मगर एपिसोड के बारे में एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। एपिसोड के बीच बीच में कैरेक्टर्स काफ़ी अजीब से दिख रहे थे। मुझे लगा कि स्टूडियो फिर से एक अच्छे शो को घटिया एनिमेशन से बर्बाद करने वाला है, मगर सरप्राइजिंगली इस एपिसोड को आउटसोर्स किया गया था, जो कि अंडरस्टैंडेबल है क्योंकि मेमोरेबल सीन्स में एटलीस्ट स्टूडियो वक्त देकर अच्छे से बनाएगी। तो मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना और देखने के लिए शुक्रिया।